राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय 18 Moksha Sannyas Yogo का श्लोक 38 संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित समझेंगे। पहला चरण विष, श में अमिक्स किया विष, य पर एक ही मात्रा ये, मात्रा के अंदर आधा न, ये के साथ येन, द्र का मतलब हुआ द आधा और र पूरा, द्र पर ई की मात्रा द्री, य में अमिक्स करेंगे द्रिय। वापस इस शब्द को पढ़ेंगे विषयेंद्रिय, स के ऊपर बिंदी नाक से न, सई यो गा के साथ आधा द संयोगाद। पहला चरण रिपीट, विषयेंद्रिय संयोगाद। दूसरा चरण य पूरी के साथ आधा त यत, त द दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अमिक्स करेंगे तद, ग्रे में ग्र का मतलब हुआ ग आधा और र पूरा, ग्र पर एक ही मात्रा ग्रे, ग्रे के बाद में अवग्रह, आपको ग्रे की मात्रा को लंबा खींचना है ग्रे, मृ का मतलब हुआ म आधा और नीचे री से ऋषि की मात्रा एम आर आई, तो प में अमिक्स करेंगे मृतोप, तदग्रे मृतोप, म पूरे के साथ आधा म मम। सेकंड चरण रिपीट, यत्तदग्रे मृतोपमम। पहला और दूसरा चरण साथ में, विषयेंद्रिय संयोगाद यत्तदग्रे मृतोपमम। तीसरा चरण प अमिक्स करना अक्षर में, परिणामे, परिणामे विष, श में अमिक्स करना है विष, मी व में अमिक्स करना है मिव, विषमिव। तीसरा चरण रिपीट, परिणामे विषमिव। ध्यान देना है इन दोनों शब्दों को, विषमिव को विषमिव नहीं करना है, विषमिव दोनों मात्रा छोटी, परिणामे में भी छोटी री की, सिर्फ मे पे थोड़ा जोड़ देंगे क्योंकि मे अक्षर दीर्घ है। परिणामे विषमिव, णा और मे पे जोड़ दिया है और सब शब्द आराम से नॉर्मल में ही बोलना है। चौथा चरण त पूरी के साथ आधा त तत् सुख, शब्द पूरा आने के बाद ख पे अनुस्वार आधा म तत्सुखम। राजस, ज स दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अमिक्स करेंगे राजस, शब्द पूरा आने के बाद स पे अनुस्वार आधा म राजसम, आधे स के साथ मृ, मृ का मतलब हुआ म आधा और नीचे री से ऋषि की मात्रा एम आर आई स्मृ, त पूरे के साथ आधा म स्मृतम। चौथा चरण रिपीट, तत्सुखम राजसम स्मृतम। तीसरा और चौथा चरण साथ में, परिणामे विषमिव तत्सुखम राजसम स्मृतम। पूरे श्लोक का उच्चारण ध्यान से एक साथ, विषयेंद्रिय संयोगात् यत्तदग्रे मृतोपमं परिणामे विषमिव तत्सुखम राजसम स्मृतम। एक बार फिर से, विषयेंद्रिय संयोगात् यत्तदग्रे मृतोपमं परिणामे विषमिव तत्सुखम राजसंस्मृतम। श्लोक का अर्थ समझेंगे। इससे पिछले श्लोक में हमने सुना कि सात्विक सुख क्या होता है। सात्विक सुख जो आरंभ में विष की तरह और परिणाम में अमृत की तरह होता है। उसे आरंभ में विष की तरह बोलने का केवल ये कारण था कि जब आप राजस और तामस सुख को छोड़कर परमात्मा की तरफ चलते हैं, तत्व का अनुभव करने चलते हैं, तो आपको राजसी और तामसी सुख को, जो कि शरीर को मिलने वाले सुख हैं, उन सुखों को छोड़कर जब आप अपने शरीर को थोड़ा सा अभ्यास करने के लिए तैयार करते हैं तो आपको सात्विक सुख प्रारंभ में विष की तरह लगता है, जबकि वास्तविकता में वो विष की तरह है नहीं। राजस और तामस सुख को छोड़ने के कारण हमें वह विष की तरह प्रतीत होता है। वास्तविकता में यह परिणाम में भी अमृत की तरह है और ये जब आरंभ होता है तब भी आनंद देने वाला ही है। ये सुख सात्विक सुख है और सात्विक सुख से भी ऊंचा उठकर हम अविनाशी सुख जो परमात्मा तत्व का अनुभव करने पर मिलता है उसका अनुभव कर सकते हैं, जब हम सुख की इच्छा का त्याग कर दें, जब हम हमारे साधन में ध्यान और एकाग्रता के सुख में भी लीन ना हो, उस सुख से भी ऊंचे उठकर हम उस परम आनंद की प्राप्ति के लिए प्रयत्न करें। अब आज हम राजस सुख का वर्णन सुनेंगे। पहले शब्दों के अनुसार अर्थ, विषयेंद्रिय संयोगात, विषय इंद्रिय यानी इंद्रिय और विषयों के संयोग से, संयोगात तक, ठीक है, संयोगात। फिर है यत, यत यानी जो, तदग्रे, तदग्रे दो शब्दों में विभक्त होगा, तद धन अग्रे, तद यानी वह, तत् यानी वह, अग्रे यानी आरंभ में। अवग्रह को अ लेंगे तो अमृतोपमम, अमृतोपमम यानी अमृत की तरह। परिणाम में, परिणाम में या नतीजे में। विषम इव दो शब्दों में विभक्त होगा। म जो है उसको विषय के साथ जोड़ेंगे तो विषम, और म पर ई की मात्रा तो इव। विषम यानी विष की, इव यानी तरह प्रतीत होता है। तत्सुखम, तत् यानी वह, सुखम यानी सुख, राजसम राजस, स्मृतम, स्मृतम यानी कहा गया। पूरा अर्थ क्या निकला? जो सुख इंद्रियों और विषयों के संयोग से होता है वो आरंभ में अमृत की तरह और परिणाम में विष की तरह प्रतीत होता है, वह सुख राजस कहा गया है। देखिए, सात्विक सुख में हमने सुना था कि जो आरंभ में विष की तरह प्रतीत होता है हमें, लेकिन परिणाम में वह अमृत की तरह ही है, वो सात्विक सुख है। लेकिन राजस सुख में क्या है कि जो आरंभ में तो हमें अमृत की तरह अच्छा लगता है, लेकिन परिणाम में वह विष की तरह प्रतीत होता है, ऐसा सुख राजस सुख कहा गया। अब इंद्रियों और विषयों के संयोग से होने वाला सुख, यही चीज़ बोल रहे हैं हम विषयेंद्रिय संयोगात के द्वारा, तो इसका क्या मतलब हुआ उसको समझेंगे।
इसका मतलब ये हुआ कि विषयों और इंद्रियों के संयोग से होने वाला जो ये राजस सुख है, इसमें हमें अभ्यास की ज़रूरत नहीं है। हम पिछले श्लोकों में भी समझ चुके हैं कि केवल सात्विक सुख में अभ्यास की ज़रूरत है, राजस और तामस सुख में किसी भी प्रकार के कोई अभ्यास की आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि ये प्राणी जब भी किसी योनि में जाता है वहाँ पर उसे इंद्रियों और विषयों के संयोग से मिलने वाला सुख मिलता ही है। तो इसलिए इन सुखों को अगर मनुष्य शरीर पाकर भी हम भोगते हैं तो इसमें हमें अभ्यास की ज़रूरत नहीं है। अब बोला गया था कि ये जो राजस सुख है ये प्रारंभ में अमृत की तरह लगता है। कहने का मतलब क्या हुआ कि जब इस संसार में विषय की प्राप्ति होती है तो उस समय मन में जो सुख होता है, जो मस्ती, जो राजीपन होता है, वो हमें विषयों के मिलने पर नहीं रहता है। तो आरंभ में हमें वो अमृत की तरह महसूस होता है। मिलने पर थोड़ी देर तक वो सुख होता है, लेकिन थोड़ी देर बाद में जब हम उसको महसूस कर चुके होते हैं उसके बाद में वो सुख पूरे समय तक हमारे लिए टिकावा नहीं रहता है। कहने का तात्पर्य क्या हुआ, हमारी विषय भोग के तरफ जब रुचि होती है, हम उन्हें भोगना चाहते हैं, लेकिन जब वो भोग हमें मिल जाते हैं तो उनको भोगते भोगते हमारी शक्ति क्षीण हो जाती है और उस समय हमें वो सुख नहीं मिलता, हमारी उससे अरुचि हो जाती है। इसको एग्जाम्पल के थ्रू महाराज जी कई बार अपने सत्संग में समझाते हैं कि आपको रसगुल्ला पसंद है, आप एक दिन का दो खा सकते हैं, चार खा सकते हैं, लेकिन जब आपको सात आठ रसगुल्ले एक साथ खिला दिए जाएँ तो इतने सारे एक साथ, मतलब ये रसगुल्ले का मतलब क्या है, विषय भोग, ये यहाँ के संसार के सुख एक लिमिट तक, एक सीमा तक अगर आपको मिलते हैं तब तक आपके लिए वो सही हैं, आपको आनंद देने वाले हैं। लेकिन जब वो भोग आपको एक शक्ति, एक सीमा से अधिक मिलने लग जाए, आपको रसगुल्ले दस पंद्रह खिला दिए जाए तो आपको अजीर्ण जैसा लगता है, आपको फिर उसके बाद में रसगुल्ला देखा हुआ भी पसंद नहीं है। ये हम सबका अनुभव है, जो मैं बात बोल रही हूँ ये हम सब ने महसूस की है। तो बस यही बात है कि ये जो विषय हैं जब तक हमें नहीं मिलते हैं तब तक हमारा उसकी तरफ आकर्षण रहता है। जब वो विषय भोग हमें मिलते हैं तो आरंभ में हमें कुछ समय के लिए बस उस सुख मिलता है, सुख लगता है, वास्तविकता में वो सुख है नहीं। जब उन विषयों का हम भोग लेते हैं तो हमारे चित्त में सुख रहता ही नहीं, केवल दुख और दुख ही पैदा होता है। तो कहने का तात्पर्य क्या हुआ कि ये जो विषय भोग हैं ये मन जो है उसकी तरफ खींचा जाता है, मन को ये बहुत प्यारे लगते हैं, लेकिन जब हमारी इंद्रियां उन विषयों को भोग लेती हैं तो कुछ समय के पश्चात हमारा उसके प्रति वो भाव, वो सुख का भाव नहीं रहता है। अब हमने यहाँ देखा कि ये राजस सुख परिणाम में विष की तरह मालूम होता है या विष की तरह है। क्यों? क्योंकि जब आप इन सुखों को भोगेंगे तो परिणाम में आपको सुख नहीं बल्कि नीरसता मिलेगी, आपका उससे जो है मन उचड़ जाएगा। जैसे अभी हमने रसगुल्ले का एग्जाम्पल देखा, आप सात रसगुल्ले तक खा सकते हैं, पर आपको पंद्रह सोलह रसगुल्ले एक समय पे खिला दिए जाए तो आपको रसगुल्ला एक बार की आंख बंद करने पर भी दिखता है तो वो भी अच्छा नहीं लगता, वो सुख भी आपको जहर की तरफ मालूम देता है। और हम ये भी जानते हैं कि अगर हम यहाँ के सुख लेने में फंस जाएंगे तो अंत समय में हमें केवल और केवल पछताने के सिवाय कुछ बाकी नहीं रहेगा कि मैंने इस शरीर को पाकर, इस मनुष्य शरीर को पाकर किसी भी प्रकार का कोई प्रयत्न नहीं किया अपने परमात्मा की प्राप्ति के लिए, केवल इस संसार के सुख भोग में फंसा रहा, जो कि न केवल मनुष्य योनि में बल्कि और दूसरी योनियों में भी संभव है। ये बात भी हमने कल के श्लोकों में समझी थी कि केवल विषय भोग जरूरी नहीं कि मनुष्य योनि में ही मिले। अगर हमारे कर्म इतने ऊंचे होते हैं लेकिन किसी कारणवश हम मनुष्य योनि नहीं प्राप्त कर पाते और किसी और योनि में जाते हैं तो वहाँ पर भी हमें विषय भोग मिल सकते हैं, परंतु परमात्मा प्राप्ति का मार्ग केवल और केवल मनुष्य जीवन में ही सुगम है। उसके अलावा हम किसी भी योनि में अपने विवेक, क्योंकि विवेक और किसी योनि में होता ही नहीं है, केवल मनुष्य शरीर में होता है, तो अपने विवेक का सदुपयोग करके परमात्मा की प्राप्ति तक पहुंचने का मार्ग केवल और केवल ये मनुष्य शरीर ही है। इसीलिए अगर हम विषय भोग में पड़े रहें तो परिणाम में हमें विष की तरह ही मालूम देगा, क्योंकि परिणाम में अंत समय में हमारे हाथ में कुछ भी समय शेष नहीं रहेगा, ना हमें शक्ति रहेगी, ना हमारे पास समय रहेगा, ना हमारे पास सामर्थ्य रहेगी। तो उस समय पर पछताने के सिवाय हमारे पास में कुछ भी हाथ नहीं रहेगा। इसलिए इस संसार भोगों की तरफ आकर्षण के बजाय हमें परमात्मा जो अविनाशी सुख का भंडार है उनकी तरफ आकर्षित होकर उनमें तत्परता से लग जाना चाहिए। अविनाशी सहज सुख राशि हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपकी शरण में हूँ, आप कृपा करें मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।